Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करने वाले हैं 10 July 2024 के मोस्ट important current affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखिएगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीएम मोदी को Order of Saint Andrew the Apostle सम्मान किस देश के द्वारा प्रदान किया गया है? तो रूस के द्वारा यह सम्मान दिया गया है। फिजी के द्वारा भी पीएम मोदी को Companion of the Order of Fiji से सम्मानित किया गया था और पपुआ न्यू गिनी के द्वारा Companion of the Order of Logohu से सम्मानित किया गया था और रिपब्लिक ऑफ पलाऊ के द्वारा एवाक्ल अवार्ड से सम्मानित किया गया था पीएम मोदी को। तो अभी यहां पर आप पिक्चर देख सकते हैं जिसमें आप व्लादिमीर पुतिन को देख सकते हैं जो कि रूस के राष्ट्रपति हैं और ये हैं पीएम मोदी जी। तो अभी मोदी जी रूस की यात्रा पर गए हैं, तो इसी यात्रा के दौरान व्लादिमीर पुतिन ने पीएम मोदी जी को यह अवार्ड दिया है या यह सम्मान दिया है। तो दोस्तों याद रखिएगा कि यह सम्मान पीएम मोदी जी को 2019 में प्रदान किया गया था, लेकिन अब उनकी 2019 के बाद पहली यात्रा है, तो इस यात्रा में ही उन्हें Order of Saint Andrew the Apostle the First Call से सम्मानित किया गया है। यानी यह इस अवार्ड का पूरा नाम है। रूस में यह पुरस्कार वीरता के लिए दिया जाता है। यह सम्मान मूल रूप से उत्कृष्ट नागरिक और सैन्य योग्यता के लिए दिया जाता है, यानी नागरिकों को भी दिया जाता है और सैनिकों को भी यह सम्मान प्रदान किया जाता है रूस में। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को प्राप्त पुरस्कार डिस्कस कर लेते हैं। तो 2016 में उन्हें Order of Abdul Aziz Al Saud पुरस्कार सऊदी अरब के द्वारा दिया गया था। 2016 में अमीर अनामुल्लाह खान पुरस्कार अफगानिस्तान के द्वारा दिया गया था। 2018 में सियोल शांति पुरस्कार दक्षिण कोरिया के द्वारा, 2018 में ग्रैंड कॉलर पुरस्कार फिलिस्तीन के द्वारा दिया गया था। 2018 में Champion of the Earth award United Nation के द्वारा प्रदान किया गया था। 2019 में Global Goalkeeper award Bill and Melinda Gates Foundation के द्वारा दिया गया था। 2019 में the King Hamad Order of the Renaissance award दिया गया था बहरीन के द्वारा। 2019 में Order of Zayed award UAE के द्वारा प्रदान किया गया था। इसके अलावा 2019 में Saint Andrews the Apostle award, जिसे अभी हमने डिस्कस किया हुआ है, ये रूस के द्वारा दिया गया था। 2019 में फिलिप कोटलर अवार्ड दिया गया था केलॉग स्कूल ऑफ मैनेजमेंट के द्वारा। और 2019 में Rule of Nishan Izzuddin award Maldives के द्वारा प्रदान किया गया था। और 2020 में Legion of Merit award America के द्वारा प्रदान किया गया था। 2021 में Order of the Druk Gyalpo दिया गया था भूटान के द्वारा। 2023 में Order of the Nile award दिया गया था इजिप्ट के द्वारा। 2022 में पीएम मोदी को पहला लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड प्रदान किया गया था और 2023 में लोकमान्य तिलक पुरस्कार भी उन्हें प्राप्त हुआ है। तो ये है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी को प्राप्त सभी पुरस्कार। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन भी दबा लें जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन है पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए अचंता शरत कमल के साथ किसे भारतीय दल का ध्वजवाहक बनाया गया है? आंसर हो जाएगा पीवी सिंधु। तो 2024 में पेरिस में ओलंपिक आयोजित किए जाने हैं तो उसके लिए अचंता शरत कमल और पीवी सिंधु को ध्वजवाहक बनाया गया है भारत का। नीरज चोपड़ा की बात करें तो वह पेरिस ओलंपिक 2024 में भारतीय ट्रैक और फील्ड दल का नेतृत्व करेंगे। एमसी मैरी कॉम की बात करें तो यह छह बार की विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप जीतने वाली बॉक्सर हैं। मीराबाई चानू ने टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर सिल्वर मेडल जीता था वेट लिफ्टिंग में, तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो भारत की बैडमिंटन स्टार हैं पीवी सिंधु और भारत के टेबल टेनिस स्टार हैं अचंता शरत कमल। तो इन दोनों लोगों को पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए ध्वजवाहक बनाया गया है। पीवी सिंधु की अगर हम बात करें तो उन्होंने बैडमिंटन में रियो ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीता था। रियो ओलंपिक 2016 में आयोजित किए गए थे और टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था। तो दोस्तों पीवी सिंधु दो ओलंपिक मेडल जीतने वाली एकमात्र भारतीय महिला हैं, इस बात को भी आप याद रखिएगा। अचंता शरत कमल भारत के टेबल टेनिस स्टार हैं, तो इन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 के अंदर तीन गोल्ड और एक सिल्वर मेडल जीता था। इन सभी के अलावा पेरिस ओलंपिक 2024 के लिए एक और महत्वपूर्ण नियुक्ति की गई है कि लंदन ओलंपिक 2012 में शूटिंग में ब्रॉन्ज मेडल जीतने वाले गगन नारंग को एमसी मैरी कॉम की जगह सैफ डी मिशन नियुक्त किया गया है। सैफ डी मिशन का अर्थ यह होगा कि अब भारतीय दल को लीड कौन करेंगे? गगन नारंग। तो देखिए पेरिस ओलंपिक में जितने भी खिलाड़ी जाएंगे उन सभी को लीड अब कौन करने वाले हैं? गगन नारंग लीड करने वाले हैं। एमसी मैरी कॉम को इससे पहले सैफ डी मिशन नियुक्त किया गया था, लेकिन उन्होंने इस पद से इस्तीफा दे दिया था। पेरिस ओलंपिक 2024 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो पेरिस में ओलंपिक खेलों का आयोजन 100 वर्षों के बाद किया जा रहा है। इससे पहले 1924 में पेरिस में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया गया था।
पेरिस और लंदन दो ऐसे शहर बन गए हैं जिनमें तीन बार ओलंपिक खेल आयोजित किए गए हैं। पेरिस की बात करें तो साल 1900, 1924 और अब 2024 में ओलंपिक खेलों का आयोजन किया जा रहा है। लंदन में 1908, 1948 और 2012 में ओलंपिक खेल आयोजित किए गए हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 का जो उद्घाटन समारोह होगा ये किसी स्टेडियम में नहीं होगा, ये इंटरेस्टिंग बात है, ये होगा सीन नदी के किनारे पर। ठीक है, तो सीन नदी के किनारे पर इसका आयोजन किया जाएगा। सीन नदी को आपको याद रखना है कि यह पेरिस के बीचों बीच से गुजरती है, तो सीन नदी के किनारे पेरिस ओलंपिक 2024 का उद्घाटन समारोह आयोजित किया जाएगा। इसके अलावा आपको याद रखना है कि पेरिस ओलंपिक 2024 में 32 खेल खेले जाएंगे और कुल तीन सौ उनतीस पदक स्पर्धाएं आयोजित की जाएंगी। पेरिस ओलंपिक में पहली बार ब्रेकिंग गेम्स को भी शामिल किया गया है। अगला क्वेश्चन है, टाटा पावर सोलर ने किस राज्य में घर घर सोलर पहल की शुरुआत की है? आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश। तो टाटा पावर सोलर के द्वारा उत्तर प्रदेश राज्य में घर घर सोलर पहल की शुरुआत की है। मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के सीहोर में भारत की सबसे बड़ी ईथेन क्रैकर परियोजना स्थापित की जाएगी। राजस्थान में अभी हाल ही में राजस्थान मुख्यमंत्री विश्वकर्मा पेंशन योजना की शुरुआत की गई है और कर्नाटक में गृह लक्ष्मी योजना की शुरुआत की गई है। तो Tata power solar systems limited ने उत्तर प्रदेश में घर घर सोलर टाटा पावर के संग पहल की शुरुआत की है। इसका उद्देश्य है वाराणसी से शुरू करके उत्तर प्रदेश के हर घर में रूफ टॉप सोलर समाधान उपलब्ध कराना। दोस्तों, Tata power solar systems limited की बात करें तो यह सौर ऊर्जा के क्षेत्र में कार्य करने वाली भारत की एक कंपनी है और यह कंपनी सौर मॉड्यूल, सौर सेल और अन्य सौर प्रोडक्ट बनाती है। इस कंपनी को उन्नीस सौ नवासी में स्थापित किया गया था। नोएडा में इसका मुख्यालय है और 2017 में टाटा पावर सोलर दुनिया भर में एक गीगावाट से अधिक सौर मॉड्यूल शिप करने वाली पहली भारतीय कंपनी बनी थी। कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट डिस्कस करते हैं। तो स्पेन अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन का निन्यानवेवां सदस्य बना है और जापान को पीछे छोड़ते हुए भारत विश्व का तीसरा सबसे अधिक सौर ऊर्जा उत्पादक देश बना है। पराग्वे अभी हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन में शामिल होने वाला सौवां पूर्ण सदस्य बना है और भारत की सबसे बड़ी सौर बैटरी ऊर्जा भंडारण प्रणाली का उद्घाटन छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव में किया गया है। उत्तर प्रदेश के कानपुर देहात में 50 मेगावाट के गुजराई सौर ऊर्जा स्टेशन को शुरू किया गया है।
सौर पार्क योजना क्षमताओं में राजस्थान और आंध्र प्रदेश अग्रणी राज्य हैं। अयोध्या में सरयू नदी पर सौर ऊर्जा संचालित जहाज जिनका नाम है रामायण, ये चलाई जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पत्र सूचना कार्यालय यानी पीआईबी के महानिदेशक कौन नियुक्त किए गए हैं? तो प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी पीआईबी के महानिदेशक नियुक्त किए गए हैं धीरेन्द्र ओझा। एन चंद्रशेखरन की बात करें तो वह टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स के अध्यक्ष हैं। संजय नायर कौन है? वो एसोचैम के अध्यक्ष हैं। और R Shankar Raman L and T group के नए अध्यक्ष अभी हाल ही में बनाए गए हैं। तो भारतीय सूचना सेवा के वरिष्ठ ऑफिसर हैं धीरेन्द्र ओझा, तो उन्हें पीआईबी का महानिदेशक अभी हाल ही में नियुक्त किया गया है। उन्हें शेफाली शरण के स्थान पर नियुक्त किया गया है। शेफाली शरण को प्रकाशन विभाग का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। तो यह अभी हाल ही में नियुक्तियां की गई हैं। प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी पीआईबी को डिस्कस करते हैं तो इसकी स्थापना जून 1919 में अंग्रेजों की सरकार के समय की गई थी। वर्तमान में यह सूचना और प्रसारण मंत्रालय के तहत काम करने वाली एक नोडल एजेंसी है। इसका काम होता है सरकार की योजनाओं, नीतियों और कार्यक्रमों के बारे में प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और वेब मीडिया को सूचना प्रदान करना। पीआईबी का जो प्रमुख होता है वह भारत सरकार का आधिकारिक प्रवक्ता भी होता है। यानी जो भी व्यक्ति पीआईबी का प्रमुख होगा वह व्यक्ति सरकार का आधिकारिक प्रवक्ता माना जाता है। सूचना और प्रसारण मंत्रालय की बात आई थी तो इसके मंत्री कौन है? अश्विनी वैष्णव। हाल ही में की गई कुछ महत्वपूर्ण नियुक्तियां डिस्कस करते हैं। तो भूमि संसाधन विभाग के निदेशक सर्बानंद वर्णवाल बने हैं। आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय के निदेशक सुनील कुमार यादव बने हैं। कोरोमंडल इंटरनेशनल के कार्यकारी अध्यक्ष अरुण अलगप्पन बने हैं। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का brand ambassador Yuvraj Singh, Chris Gayle, Usain Bolt और शाहिद अफरीदी को बनाया गया था। डब्ल्यूएफआई एथलीट आयोग के अध्यक्ष नरसिंह यादव बने हैं। एएमयू की पहली महिला कुलपति नईमा खातून बनी है। और इंटेल इंडिया के एमडी संतोष विश्वनाथन और सिट्रोएन इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर एमएस धोनी बने हैं। एनएसजी के प्रमुख नलिन प्रभात बनाए गए हैं। अगला क्वेश्चन है, वीडब्ल्यूएफ रीयूनियन ओपन 2024 का पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? आंसर हो जाएगा थारुन मन्नेपल्ली ने। तो भारत के बैडमिंटन खिलाड़ी हैं थारुन मन्नेपल्ली, तो उन्होंने वीडब्ल्यूएफ रीयूनियन ओपन 2024 का खिताब जीता है। ऑप्शन में यहां पर आप देख सकते हैं कि तीन खिलाड़ियों के नाम दिए गए हैं, तो ये तीनों टेनिस से रिलेटेड हैं, तो इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि इनका संबंध किस देश से है। जैसे कैस्पर रूड की बात करें तो यह नॉर्वे के टेनिस खिलाड़ी हैं, रोजर फेडरर स्विट्जरलैंड के टेनिस खिलाड़ी थे और राफेल नडाल स्पेन के टेनिस खिलाड़ी हैं। तो ये पॉइंट भी आप नोट कर सकते हैं। चलिए इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो तेलंगाना के रहने वाले थारुन मन्नेपल्ली ने अभी हाल ही में वीडब्ल्यूएफ रीयूनियन ओपन 2024 के फाइनल मुकाबले में जापान के खिलाड़ी को हरा करके पुरुष एकल का खिताब जीता है। इसी प्रकार से महिला वर्ग में भारत की गुजरात की रहने वाली तस्नीम मीर ने भारत की ही रक्षिता श्री को हरा करके महिला एकल का खिताब जीता है। बात करते हैं वीडब्ल्यूएफ की, तो वीडब्ल्यूएफ को बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन के नाम से जाना जाता है। इसकी स्थापना 1934 में की गई थी। 201 इसके मेंबर हैं और इसका हेडक्वार्टर है कुआलालंपुर मलेशिया में। इसके प्रेसिडेंट हैं पॉल एरिक हायर लार्सन। दोस्तों, बैडमिंटन के खेल को नियंत्रित करने वाली विश्व की सबसे बड़ी संस्था कौन है? वीडब्ल्यूएफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी डब्ल्यूआईपीओ की रिपोर्ट के अनुसार जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पेटेंट में भारत किस स्थान पर है? आंसर हो जाएगा पांचवें नंबर पर। यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का उपयोग करके कितने आविष्कार किए जा रहे हैं किस देश में, इस बात को लेकर के ये रिपोर्ट जारी की गई है। तो दोस्तों, जनरेटिव आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के पेटेंट में भारत पांचवें स्थान पर है। पहले स्थान पर कौन है? चाइना। तो चाइना की बात करें तो यहां पर 3210 आविष्कार किए गए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके। दूसरे स्थान पर है अमेरिका, जहां पर 6276 आविष्कार किए गए हैं। तीसरे नंबर पर है कोरिया गणराज्य, तो यहां पर 4155 आविष्कार किए गए हैं। और फिर चौथे नंबर पर है जापान, जहां पर 3409 आविष्कार किए गए हैं। और पांचवें नंबर पर है भारत, तो भारत में 1350 आविष्कार किए गए हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज करके। बात करते हैं डब्ल्यूआईपीओ यानी वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन की, तो इसका गठन 1967 में किया गया था और इसका उद्देश्य है रचनात्मक गतिविधियों को बढ़ावा देना, उनको प्रोत्साहित करना। इसका मुख्यालय जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके मेंबर हैं एक सौ इक्यानवे और 1975 में डब्ल्यूआईपीओ का सदस्य भारत बना था। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस कब मनाया जाता है? 26 अप्रैल को। विश्व बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत की रैंक क्या है? 42। तो ये सभी फैक्ट आप नोट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, एचसीएल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन रोशनी नादर को किस देश का सर्वोच्च सम्मान प्राप्त हुआ है? तो अभी हाल ही में फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान किसे प्राप्त हुआ है? रोशनी नादर को। दोस्तों, यहां पर बात आई है इटली की, तो कबीर बेदी को इटली के सर्वोच्च नागरिक सम्मान Order of Merit of the Italian Republic से सम्मानित किया गया था। दक्षिण अफ्रीका की बात आई है तो भारत के फिल्म निर्माता हैं विनोद गनात्रा, तो उन्हें दक्षिण अफ्रीका के द्वारा Nelson Mandela life time achievement award से सम्मानित किया गया है। भूटान की बात करें तो भूटान के द्वारा पीएम मोदी जी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान Order of the Druk Gyalpo प्रदान किया गया था। तो एचसीएल टेक्नोलॉजीज की चेयरपर्सन रोशनी नादर मल्होत्रा को फ्रांस के सर्वोच्च नागरिक सम्मान सेवेलियर डे ला लेगियन डी ऑनर यानी Knight of the Legion of Honour से सम्मानित किया गया है। उन्हें यह सम्मान कारोबार और पर्यावरण अनुकूल उपायों में उनके योगदान के लिए दिया गया है। एचसीएल टेक्नोलॉजीज की बात करें तो यह भारत की एक मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी है। इसका हेडक्वार्टर है नोएडा में। इसकी स्थापना 11 अगस्त 1976 को की गई थी। इसके संस्थापक हैं शिव नादर। तो शिव नादर की बेटी ही है कौन? रोशनी नादर। तो उन्हें फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक सम्मान अभी हाल ही में प्रदान किया गया है। फ्रांस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट Current Affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो अभी हाल ही में फ्रांस के द्वारा A S M P A R परमाणु वायु प्रक्षेपित क्रूज मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया है। यूपीआई को पेरिस के एफिल टावर में अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है। गणतंत्र दिवस समारोह 2024 में मुख्य अतिथि कौन थे? फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन। फ्रांस के सरगेई शहर में तमिल कवि तिरुवल्लुवर की प्रतिमा का अनावरण किया गया था। फ्रांस के वैज्ञानिकों ने दुनिया के सबसे शक्तिशाली मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग स्कैनर यानी एमआरआई स्कैनर से ब्रेन को स्कैन किया है। डिजिटल वीजा की पेशकश करने वाला पहला यूरोपीय संघ का राष्ट्र कौन है? फ्रांस। भारत और फ्रांस के बीच में शक्ति अभ्यास, वरुण अभ्यास और गरुण अभ्यास आयोजित किया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप नोट कर सकते हैं। फ्रांस की बात करें तो राजधानी इसकी पेरिस है, राष्ट्रपति हैं इमैनुअल मैक्रोन, प्रधानमंत्री हैं गैब्रियल अटल और करेंसी है यूरो। देखिए दोस्तों, फ्रांस में अभी चुनाव आयोजित करवाए गए थे। अब देखते हैं कि आने वाले समय में यहाँ के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री कौन बनते हैं। अगला क्वेश्चन है, जापान और किस देश के बीच ऐतिहासिक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट हुआ है? आंसर हो जाएगा फिलीपींस। तो अभी हाल ही में जापान और फिलीपींस के बीच में एक रेसिप्रोकल एक्सेस एग्रीमेंट हुआ है और इस एग्रीमेंट पर अभी हाल ही में हस्ताक्षर फिलीपींस की राजधानी मनीला में किए गए हैं। तो जापान और फिलीपींस के बीच ये जो ऐतिहासिक रक्षा समझौता हुआ है, इसके तहत दोनों देश एक दूसरे देश में सैनिक तैनात कर सकते हैं, यानी कि जापान के सैनिक फिलीपींस में तैनात हो सकते हैं और फिलीपींस के सैनिक जापान में तैनात हो सकते हैं। तो यह इस प्रकार का एक समझौता है। दोस्तों, यहां पर आप एशिया महाद्वीप का मैप देख सकते हैं। तो यहां पर स्थित है जापान और यहां पर स्थित है फिलीपींस। तो इन दोनों देशों के बीच में अभी ये एग्रीमेंट हुआ है। जापान को डिस्कस करते हैं तो कैपिटल इसकी टोक्यो है, प्रधानमंत्री हैं फुमियो किशिदा, करेंसी है जापानी एन और सामिन साई त्योहार अभी हाल ही में जापान में मनाया गया है। फिलीपींस भी एशिया महाद्वीप में ही स्थित है, मनीला इसकी कैपिटल है, राष्ट्रपति हैं वोंग वोंग मार्कोस, करेंसी है फिलीपीन पैसो। अगला क्वेश्चन है, भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच कौन बने हैं? तो गौतम गंभीर अब भारतीय क्रिकेट टीम के मुख्य कोच बनाए गए हैं। दिनेश कार्तिक की बात करें तो आरसीबी टीम के बल्लेबाजी कोच और मेंटर नियुक्त किए गए हैं अभी हाल ही में।
हरिंद्र सिंह राष्ट्रीय महिला हॉकी कोच बनाए गए हैं और अमोल मजूमदार भारतीय महिला क्रिकेट टीम के मुख्य कोच हैं। तो ये नियुक्तियां भी आप नोट कर सकते हैं। तो अभी हाल ही में गौतम गंभीर टीम इंडिया के हेड कोच नियुक्त किए गए हैं। ये जानकारी बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने दी है। गंभीर ने राहुल द्रविड़ का स्थान लिया है। राहुल द्रविड़ का कार्यकाल टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के बाद खत्म हो गया है और गौतम गंभीर का जो कार्यकाल होगा वो जुलाई 2027 तक रहेगा। देखिए, अभी हाल ही में आईपीएल 2024 का आयोजन किया गया था और इसको किसने जीता है? केकेआर की टीम ने। तो केकेआर की टीम के कोच कौन थे? गौतम गंभीर। दोस्तों, गौतम गंभीर भारत के पूर्व क्रिकेटर हैं और 2007 में जब भारत ने टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीता था तो उस टीम का ये हिस्सा थे और 2011 में जो वनडे वर्ल्ड कप जीता था भारत ने, उसके भी हिस्सा कौन थे? गौतम गंभीर। बात करते हैं बीसीसीआई की, यानी board of control for cricket in India की। तो इसकी स्थापना 1 दिसंबर 1928 को की गई थी। मुख्यालय इसका मुंबई महाराष्ट्र में है। अध्यक्ष हैं रोजर बिन्नी, सचिव हैं जय शाह, उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला, कोषाध्यक्ष हैं आशीष शेलार, मुख्य चयनकर्ता हैं अजीत अगरकर और आईपीएल के अध्यक्ष कौन हैं? अरुण धूमल और नैतिकता अधिकारी कौन है बीसीसीआई के? विनीत सरन। अगला क्वेश्चन है ICC player of the month June 2024 किसे चुना गया है? आंसर हो जाएगा जसप्रीत बुमराह को। तो भारतीय तेज गेंदबाज हैं जसप्रीत बुमराह, तो उन्हें जून माह के लिए ICC player of the month चुना गया है। विराट कोहली की बात करें तो आईपीएल 2024 के प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे हैं। इसके अलावा अभी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आयोजित किया गया है तो इसमें फाइनल मैच के मैन ऑफ द मैच कौन रहे हैं? विराट कोहली। गुडाकेश मोती की बात करें तो ICC player of the month May 2024 West Indies के गुडाकेश मोती को चुना गया था। पैट कमिंस की बात आई है तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2024 में लगातार दो मैचों में हैट्रिक लेने वाले गेंदबाज कौन है? पैट कमिंस, और इनका संबंध ऑस्ट्रेलिया से है। तो जो ICC player of the month का अवार्ड है ये महिला वर्ग और पुरुष वर्ग दोनों में दिया जाता है। तो जून 2024 में पुरुष वर्ग में जसप्रीत बुमराह को दिया गया है और महिला वर्ग में भारतीय महिला क्रिकेटर हैं स्मृति मंधाना, तो इनको ये प्रदान किया गया है। ऐसा पहली बार हुआ है जब एक ही देश के खिलाड़ियों को एक ही महीने में मेंस और वीमेंस दोनों पुरस्कार मिले हों। जसप्रीत बुमराह टी ट्वेंटी विश्व कप 2024 में प्लेयर ऑफ द सीरीज रहे हैं, उन्होंने 15 विकेट लिए थे। तो दोस्तों ये थे आज के Current Affairs के क्वेश्चन। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज की पिटारी को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था एफएटीएफ की अध्यक्ष कौन बनी है? तो एलिसा डी एंडा माद्राजो एफएटीएफ की अध्यक्ष चुनी गई हैं। किस राज्य सरकार के द्वारा नेपाल सीमा पर मित्र वन स्थापित किया जाएगा? उत्तर प्रदेश। पंद्रहवीं कृषि नेतृत्व पुरस्कार समिति ने किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ कृषि राज्य पुरस्कार दिया है? महाराष्ट्र।
डीआरडीओ ने स्वदेशी हल्के टैंक का अनावरण किया है। इस टैंक का नाम क्या है? जोरावर। डॉक्टर सी नारायण रेड्डी साहित्य पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? शिव शंकरी को। एशियाई बिलियर्ड्स चैंपियनशिप 2024 का खिताब किसने जीता है? ध्रुव सितबाला ने। ग्लोबल स्टार्टअप समिट 2024 का आयोजन कहां किया जाएगा? नई दिल्ली में। पीएम मोदी किस देश की तीन दिन की यात्रा पर गए हैं? तो रूस और ऑस्ट्रिया। पेरिस ओलंपिक में भारतीय ट्रैक और फील्ड दल का नेतृत्व कौन करेगा? नीरज चोपड़ा। पैकेज्ड खाद्य पदार्थों के लेबल पर पोषण संबंधी जानकारी प्रदर्शित करना अनिवार्य किसने किया है? एफएसएसएआई ने। दोस्तों, आज के जनरल नॉलेज के पिटारे में हम कुछ प्रमुख पुस्तकें डिस्कस करेंगे, जैसे स्वाधीनता संग्राम ना सुरबिरो, ये मीनाक्षी लेखी के द्वारा लिखी गई है। रजनी के मंत्र पीसी बाला सुब्रमण्यम के द्वारा, फियरलेस गवर्नेंस किरण बेदी के द्वारा और ten trillion dollar dream Subhash Garg के द्वारा लिखी गई है। अटल बिहारी वाजपेयी पुस्तक को सागरिका घोष ने लिखा है। बिरसा मुंडा जनजाति नायक पुस्तक को आलोक पाल ने लिखा है। क्वीन ऑफ फायर को देविका रंगाचारी ने, द ग्रेट टेक गेम को लिखा है अनिरुद्ध सौरी ने, द टाइगर ऑफ द्रास को लिखा है मीना मेयर ने और प्लेस कॉल्ड होम को लिखा है प्रीति सेनॉय ने। तो ये हैं कुछ प्रमुख पुस्तकें। कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि नाटो के सेक्रेटरी जनरल कौन बनाए गए हैं, तो मार्क रूट अभी हाल ही में नाटो के सेक्रेटरी जनरल बनाए गए हैं, तो इस बात को आप जरूर याद रखिएगा। आज का क्वेश्चन है, अचंता शरद कमल का संबंध किस खेल से है? तो जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, हमें इंतजार रहेगा आपके आंसर का। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो यहां पर आपको पीडीएफ भी मिल जाएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। Studykar के ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। यहाँ पर आपको paid course, e book, test series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। इसके अलावा जून 2024 के Current Affairs की ई बुक मिल जाएगी हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में, तो इसको आप वहां से प्राप्त कर लीजिएगा। दोस्तों, ऐप पर आपको Monthly Current Affairs के अलावा सिक्स मंथ के Current Affairs और ईयरली Current Affairs की ई बुक भी मिल जाएगी। इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।